महाशिवरात्री का परवशनिवार को पुरे देश में धूमदाम के साथ मनाया गया कहा जाता है कि इस दिन माता परवती और भगवान शिव का विवा हुआ था शिवभक्त इस दिन को बहुत ही उस्सा के साथ मनाते हैं महाश्युरात्री के दिन वरत और पूजा का विधान भी है इसी दिन का इंतजार शीवभक्तो को बे सबरी से रहता है बेटमा में भी सुबसे ही नगर में सभी शीवबंदीरों के बाहर भक्तों का ताता लगा हुआ है वहीं नगर में शीवबारात भी निकाली गई जिसमें से शीव जी के 12 जोटी लिंगों में खास तरह का पूजा पाट का आयजिन किया जाता है धार्मिक मानने ताओं के अनुसार भगवान शीव इन सभी 12 जोती लिंगों में स्वें महादेयो जोती पुंजे के रूप में बिराज मान है माना जाता है कि जब कुछ नहीं था अर्थास रष्टी के आरंभ में इसी दिन मध्यरात्री को भगवान ब्रह्मा के शरीर से भगवान शंकर रूद रूप में परकट हुए थे कई इस्थानों पर यह भी माना जाता है कि भगवान शिव और माता पार्वत्री का विवा भी इसी दिन हुआ था इसलिए महाशिवरात्री हिंदु धर्म में आस्था रखने वाले और भगवान शिव के उपासकों का एक परमुक्तियोहार है महाशिवरात्री का पर वो बेटमा में भी दोमधाम के साथ मनाये गया शिव मंदिरों में विशेश पूजन अभिशेक और परसादी का वितरन हुआ इस अशर पर बेटमा पुलिस थाना परिसर इस्थित महादेव को दुलहे के रूप में सजाये गया वहीं कुंडेश्वर महादेव पूरा बजार इस्थित सिदेश्वर महादेव मंदिर सही सभी ने शिवालेव में सुबस से भक्तों का ताता लगा हुआ था सामुई कभी शेक के बाद पूरा बाजार से बारात निकाली गई जो राजबड़ा चोक अंबेट कर चो रहा आवास का उलोनी त्रिवेणी चोक होते हुए पुना मंदिर पर समापत हुई इस बारात में भगवान शिव के साथ भूद बने बच्चे आकर्षण का केंद लग रहे थे बारात में सेक्र सद्धालू नाचते जूमते शिव भक्ती में सराबोर होकर चल रहे थे बारात का जगा जगा पुछव वर्सा करके स्वागत किया गया वही प्राचीन रेवा कुंड पर महाशिवरातरी का मिला लगा है रेवा कुंड मंदीर में भगवान शिव के आकर्षण संगार के साथ कुंड को फवारे और रोशनी सजाया गया जो आकर्षण का केंदर रहा नगर के सभी शिवालेयों में देर रात तक भक्तो की आवाज आई बनी रही बेटमा से राजन सूर्योंसी की खास रिपोर्ट ऋर्री कining कि युरू झो की खाना बेटमा से राजन से रात रात ओयं साथ लूवाज में धोा साथ कि जय laugh नहां आई था खाना दोने में की ळार, इसका राना नहां से में साथ तो भलोना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर मेंशन। कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झालेजी अजय को घान वार है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 मुझे शीव बनने का स्वभाग्य प्राप्त हुआ मैं खुद को बहुत भाग्य साली समझता हूँ और ऐसे कारी क्रम हर नगर में होना चाहिए जो अच्छा मतलब संदेश दे इस बार भी शीव रात्रा निकाली गई इसकी सुरुवात हमारे पड़ो थी मदन गुरू जी की पतनी हमारी मामी जी द्वारा शुरू की गई थी जिने आज तक भी उनके पूत्र लाला भहिया द्वारा चलाया जा रहा है वह रती वर्शान सार इस बार भी बहुत अत्यदि है सबी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आफार हमारी मा तुल्य जोशी उनके पूत्र शर्मा लाला शर्मा नी उठाया है जो की बहुती सरानी कार्य है इस कार्य के लिए मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद और साधिवाद देता हूँ और नगर की समस्त जन्ता को शिवरात्री के इस पावन नसर पर आर्दी गार्दी शुपकामना और बधाई धन्यवाद्री महा शिवरात्री के सभी को मंगल मैं शुपकामना जैसा कि आज सिद्धेश्वर महादेव पूरा बजार बेटमा में गुन्निस वर्सों से अनवरत चल रहें भगवान शिव की बारात जो मदनलाल जी शर्मा ने चालू की थी और उनके जाने के बाद उनकी पतनी ने यधावत उसे बनाये रखा और अब उनके पुत्र उस कारे को कर रहा है और बेटमा नगर में एक बहुती सुन्दर आयोजन भगवान भोलेनात की बरात के रूप में निकलता है करीब पांच वर्षों से उस आयोजन में एक अनुष्ठान भी जोड़ा गया है जिसमें रुत्रा अभिशेक कई जोड़ों के साथ बेटमा नगर के प्रतेक परिवार समरस्ता के भाव से इसने के भाव से प्रतेक परिवार के लोगों को आवाहित कर उनको जोड़ों के रूप में विठा कर भगवान शिव का दिव्य अनुष्ठान प्रारंब हुआ और यहां अनुष्ठान सबके द्वारा पूर्ण करने के पश्चात भगवान की सवारी उनकी बारात नगर में भ्रमन की जिसमें कई परिवार की महिलाओं ने सामाजिक बंदू ने प्रतिक परिवार के मनुष्यों ने और हमारे इश्टमित्र बंदू जो भी इस आयोजन से जुड़े हुएं सबी ने बढ़ चड़ के हिस्सालिया पूरा बजार बेटमा सिद्धेश्वर महादेव समीती के सबी लोगों ने इस आयोजन को बहुत य अचि महादेव से खोता होता हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें